प्रिय विद्यार्थियों, कक्षा नौवीं गणित अध्याय दो बहुपद प्रश्नावली दो दशमलव दो का ये दूसरा सवाल है। निम्नलिखित बहुपदों में से प्रत्येक बहुपद के लिए P शून्य, पी एक और पी दो ज्ञात कीजिए। यहाँ पर पी वाई का मान दिया है, यहाँ पी टी का मान दिया है, यहाँ पी एक्स का मान दिया है और यहाँ पर भी पी एक्स का मान दिया है। तो यहाँ पर पी जीरो निकालना है, तो हम तीसरा सवाल पहले करें, ये पी जीरो निकालना है। तो x की जगह क्या रखेंगे, जीरो। तो जी ये x की घात तीन है, तो जीरो की घात तीन मतलब जीरो, तो यहाँ पी जीरो का मान हो गया जीरो। अब पी वन का मान निकालें, तो पी वन एक्स की जगह रखेंगे वन, तो ये हो गया पी वन। एक्स की घात तीन है तो एक की घात तीन और एक की घात तीन का मान होता है एक, तो ये हो गया पी वन बराबर वन। उसी प्रकार अब निकालना है अपने को पी दो, तो पी एक्स बराबर एक्स की घात तीन है, तो पी दो मतलब एक्स की जगह दो रखेंगे तो ये हो जाएगा दो की घात तीन, क्योंकि एक्स की घात तीन है और दो की घात तीन मतलब दो का आपस में तीन बार गुणा, तो दो गुणित दो गुणित दो, तो दो दूनो चार दूनो आठ, तो पी दो का मान कितना आ गया, पी दो का मान आ गया आठ। इसी प्रकार से अपने को इनमें भी करना है। यहाँ पर देखें पहला सवाल, पी शून्य रखें, पी शून्य का मान मतलब y बराबर शून्य रखना है, तो ये हो गया शून्य का वर्ग ऋण y की जगह शून्य धन एक, तो ये भी शून्य ये भी शून्य, तो बचा वाला एक है, तो पी शून्य का मान आ गया एक। उसी प्रकार पी वन का मान देखें, पी वन, पी वन में y की जगह वन रखेंगे तो ये हो जाएगा एक का वर्ग ऋण y की जगह एक धन एक, तो एक का वर्ग एक होता है, ऋण एक धन एक, तो ऋण एक और धन एक कट गए तो बचा एक, तो P1 का मान आ गया वन। अब P2 का मान निकालें, P2 मतलब y की जगह टू रखेंगे, तो P2 बराबर ये y का वर्ग है तो दो का वर्ग ऋण y है तो दो, क्योंकि y की जगह दो रख रहे हैं अपन, धन एक, तो दो का वर्ग हो गया चार ऋण दो धन एक, चार में से दो घटाए तो दो धन एक बराबर तीन, तो पी दो का मान कितना आ गया, ये तीन आ गया। इसी प्रकार दूसरे सवाल में देखें, पी शून्य, बराबर टी की जगह शून्य रखेंगे तो दो धन टी की जगह शून्य रखा, धन दो टी का वर्ग है तो शून्य का वर्ग, ऋण टी की घात तीन मतलब शून्य की घात तीन। तो ये शून्य का वर्ग शून्य हो जाएगा और उसका दो में गुणा करा तो ये शून्य हो गया। शून्य की घात तीन मतलब शून्य, ये भी शून्य हो गया, ये भी शून्य हो गया, बचा केवल दो, तो पी शून्य का मान हो गया दो। अब हम निकालें पी वन, तो पी वन, पी वन में दो धन टी की जगह रखा एक, धन दो टी की घात दो मतलब एक की घात दो, ऋण टी की घात तीन मतलब एक की घात तीन, तो बराबर दो हो गया, धन एक हो गया, धन एक का वर्ग एक और एक का दो में गुणा करा तो दो, और एक की घात तीन मतलब एक, तो ये हो गया ऋण एक, धन एक से ऋण एक कट गया तो दो और दो कितने हो गए चार, तो ये आ गया पी वन का मान। अब पी टू का मान निकालें, पी टू बराबर ये हो गया दो धन टी की जगह रखा दो धन दो टी वर्ग, तो दो टी वर्ग मतलब दो का वर्ग, धन टी की घात सॉरी ऋण है, ऋण टी की घात तीन मतलब दो की घात तीन, तो ये हो गया दो धन दो धन दो का वर्ग होगा चार, चार दूनो आठ, और ऋण दो की घात तीन मतलब दो का आपस में तीन बार गुणा मतलब आठ, तो ये लिखा आठ, तो ये आठ से आठ कट गया, दो और दो आ गया चार, तो ये किसका मान आ गया, पी दो का मान आ गया। इसी प्रकार यहाँ पे पी शून्य का मान, पी शून्य का मान रखा अपनों ने एक्स के बराबर शून्य, तो ये हो गया एक्स बराबर शून्य रखा, शून्य ऋण एक और शून्य धन एक, शून्य ऋण एक मतलब ऋण एक और शून्य धन मतलब एक धन एक मतलब धन एक, तो एक का एक में गुणा करा एक और ऋण का धन में गुणा करा ऋण, तो पी शून्य का मान आ गया ऋण एक और शून्य में से एक घटाया अपनों ने, ये हो गया। अब अपन रखें यहाँ पे पी वन, तो पी वन रखेंगे तो ये हो जाएगा एक की जगह वन रखेंगे तो वन ऋण वन एक ऋण एक और एक धन एक। अब एक में से एक गए तो शून्य गुणित एक और एक हो गए दो, तो दो का शून्य में गुणा करा तो दो, ये आ गया पी वन का मान। अब अब रखेंगे पी टू का मान, तो पी टू बराबर एक्स की जगह रखा दो तो दो ऋण एक, और यहाँ पर एक्स की जगह रखा दो तो दो धन एक। तो दो में से एक गया एक, और दो और एक हो गए तीन तो तीन एकम हो गया तीन। तो ये हो गया पी टू का मान हो गया तीन। तो इस प्रकार हम लोगों ने चारों बहुपद में पी ज़ीरो, पी वन और पी टू का मान रख के देख लिए कि उनके मान क्या आ रहे हैं। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।